तो पेटीएम प्रोवाइड करता है बैंकिंग फैसिलिटी जिसका नाम है Paytm Payments Bank, जिसके अंदर आप अपना सेविंग्स अकाउंट घर बैठे ऑनलाइन ओपन करा सकते हो। लेकिन सवाल ये है कि जो Paytm Payments Bank है ये अच्छा है कि बेकार है, इसमें चार्जेस कितने लगते हैं, इंटरेस्ट रेट आपको कितना मिलेगा, आपको यहाँ पे बैलेंस कितना मेंटेन करके रखना होगा, ये सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें और आपको यहाँ पे अपना अकाउंट open कराना चाहिए या नहीं, आज मैं आपको इस वीडियो में बहुत सिंपल तरीके से बताने वाला हूँ। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि Paytm Payments Bank के सेविंग्स अकाउंट में आपको कितना बैलेंस मेंटेन करके रखना होगा। देखो यहाँ पे ना कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है बैलेंस मेंटेन करने की, मतलब कि ये एक ज़ीरो बैलेंस अकाउंट है। अगर आप अपने अकाउंट में बैलेंस ज़ीरो भी कर लोगे तो भी आपके ऊपर कोई भी चार्जेस नहीं लगेंगे, जो कि एक प्लस पॉइंट है कि यहाँ पे आपको ज़ीरो बैलेंस अकाउंट मिलता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ कि यहाँ पे अगर आप अपना अकाउंट open कराते हो तो आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना मिलेगा। देखो कोविड के बाद से ना सभी बैंक्स ने जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो बहुत कम कर दिया है देना। Paytm Payments Bank में अभी आपको 2.5% रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है पर एनम, मतलब कि जो भी अमाउंट आप अपने अकाउंट में मेंटेन करके चलोगे उस पर एक साल के अंदर आपको 2.5% रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। लेकिन यहाँ पे एक यूनिक चीज़ ये है कि आपको पर मंथ जो आपका इंटरेस्ट निकल के आएगा वो आपके अकाउंट में आपको मिल जाएगा। अब डेबिट कार्ड के बारे में बात कर लेते हैं, यानी कि एटीएम कार्ड के बारे में। देखो जब आप अपना अकाउंट open कराओगे तो आपको ऐप के अंदर ही ना वर्चुअल डेबिट कार्ड तो फ्री मिल जाएगा, मतलब कि डिजिटली आपका जो डेबिट कार्ड है वो आपको ऐप में दिख जाएगा, जहां पे आपको कार्ड नंबर मिल जाएगा और बाकी चीज़ें मिल जाएंगी, जिससे आप पेटीएम पे, फ्लिपकार्ट पे, अमेजोन पे कहीं पे भी ऑनलाइन कोई भी ट्रांजैक्शन कर सकते हो। लेकिन अगर आपको एटीएम से कैश निकालना है या मार्केट में डेबिट कार्ड यूज़ करना है तो उसके लिए आपको चाहिएगा फिजिकल डेबिट कार्ड। अब उसकी रिक्वेस्ट कर सकते हो पेटीएम की ऐप में जाके, लेकिन फिजिकल डेबिट कार्ड के लिए आपको टू फिफ्टी रुपीज़ इशुएंस फीस देनी होगी। अब यहाँ पे आपको वीज़ा डेबिट कार्ड मिलेगा और उसकी जो एनुअल फीस है वो वन फिफ्टी रुपीज़ होगी। मे बी यहाँ पे एटीन परसेंट जी एस टी भी ऐड हो सकता है। अब ये जो डेबिट कार्ड आपके पास आएगा उससे आप ट्रांजैक्शन कितने फ्री कर सकते हो। देखो अगर आप पेटीएम की ही एटीएम यूज़ करते हो, पेटीएम की एटीएम मशीन बहुत कम होती है लेकिन है तो वहाँ पे आप अनलिमिटेड ट्रांजैक्शन मंथ में फ्री कर सकते हो, कैश वगैरह आप निकाल सकते हो। लेकिन अगर पेटीएम का एटीएम नहीं है, अदर कोई एटीएम मशीन है, किसी और बैंक का एटीएम है, तो आपको थ्री ट्रांजैक्शंस फ्री मिलेंगी अगर आप टॉप सिक्स सिटीज़ में रहते हो। टॉप सिक्स सिटीज़ कौन सी है यहाँ पे आप देख सकते हो। इन सिक्स सिटीज़ के अंदर आपको मंथ में थ्री ट्रांजैक्शंस ही फ्री करने के लिए मिलेंगी। और अगर आप इन सिटीज़ में नहीं रहते हो, किसी और सिटी में रहते हो, तो आपको मंथ के अंदर फाइव फ्री ट्रांजैक्शंस करने के लिए मिल जाएंगे। और उसके बाद आप फिर जाके एटीएम में कोई भी ट्रांजैक्शन करते हो, कैश निकालते हो तो आपको एक ट्रांजैक्शन पे ट्वेंटी वन रुपीज़ देने पड़ेंगे। आप पिन चेंज करते हो या आप स्टेटमेंट वगैरह देखते हो तो उसके लिए आपको एट रुपीज़ पर ट्रांजैक्शन चार्ज देना पड़ेगा। अब पासबुक की मैं बात करूं तो आपको डिजिटल पासबुक मिल जाएगी, ऐप के अंदर आपको दिख जाएगा कि कितना कहां से डेबिट हुआ, कितना कहां से क्रेडिट हुआ। चेकबुक अगर आप लेना चाहते हो तो उसके लिए आपको रिक्वेस्ट करनी पड़ेगी। अगर आप टेन चेक लीफ की एक बुक लेना चाहते हो, मतलब जिस बुक के अंदर टेन चेक होंगे वो आप लेना चाहते हो तो उसके लिए आपको हंड्रेड रुपीज़ चार्ज देना पड़ेगा। और अगर आप ट्वेंटी फाइव चेक की बुक लेना चाहते हो तो उसके लिए आपको वन फिफ्टी रुपीज़ चार्ज देना पड़ेगा। आप चेकबुक के लिए ऐप से ही अप्लाई कर सकते हो और आपका जो चार्ज है हंड्रेड रुपीज़ या वन फिफ्टी रुपीज़ वो आपके अकाउंट से कटेगा। तो अभी हमने सारी इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में बात कर ली है कि भाई यहाँ पे चार्जेस कितने हैं, इंटरेस्ट रेट कितना मिलेगा। अभी आ जाते हैं इस वीडियो के मेन पॉइंट पे कि भाई आपको अपना अकाउंट यहाँ पे ओपन कराना चाहिए या नहीं। देखो, अगर आप अपना एक पहला प्राइमरी अकाउंट ओपन कराने जा रहे हो, आपको कोई भी रेस्ट्रिक्शन नहीं चाहिए, सारी फैसिलिटी चाहिए, तो ऐसे में आपको किसी अच्छे गवर्नमेंट बैंक में या प्राइवेट बैंक में अपना अकाउंट ओपन कराना चाहिए जिसकी आप ब्रांच आपके घर के आसपास में हो। क्यों? क्योंकि वहां पे जाके आप कैश डिपॉजिट कर सकते हो, कैश विड्रॉ कर सकते हो और ब्रांच में जाके काफ़ी सारी चीज़ें कर सकते हो। पेटीएम का अकाउंट आप ऑनलाइन ओपन करोगे, ब्रांच का ऑप्शन यहाँ पे आपको नहीं मिलता। अब इन केस फ्यूचर में आपको किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम आती है, आपके घर के आसपास में ब्रांच होगी तो आप वहाँ पे जाके उनसे बात कर सकते हो। अब ये चीज़ आप पेटीएम में ईजिली नहीं कर सकते। तो प्राइमरी अकाउंट ओपन कराना है तो किसी अच्छे गवर्नमेंट बैंक में या प्राइवेट बैंक में ओपन कराओ। लेकिन यहाँ पे आपको एक सेकेंडरी अकाउंट चाहिए तो वो paytm Payments Bank का ये सेविंग्स अकाउंट आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन बन सकता है। ये जो लोग स्टूडेंट हैं जिनको सिर्फ यूपीआई यूज़ करने के लिए चाहिए या जीरो बैलेंस अकाउंट चाहिए, थोड़ा बहुत बैलेंस अकाउंट में रखना है यूपीआई के लिए चाहिए, या फिर आपको एक एटीएम चाहिए जिससे आप बाद में कहीं पे भी यूज़ करके पेमेंट कर सके, तो ऐसे में ये सेकेंडरी अकाउंट बहुत अच्छा है। या जो लोग स्टूडेंट हैं उनके लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। होपफुली आपको समझ आया होगा किन लोगों के लिए अकाउंट है, किन लोगों के लिए नहीं है। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना ऐसे और वीडियोस देखने के लिए। और आप चाहो तो मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हो, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye.